Hello friends, welcome to my channel GRAVYgalli. आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक नई रेसिपी जिसका नाम है सेचुआन गार्लिक एग। तो ये एक्चुअली बहुत ही यूनिक और बहुत ही डिफरेंट आइटम है, तो I hope आप लोगों को पसंद आएगी। तो चलिए झटपट से करते हैं इसकी तैयारी।
फ्रेंड्स, इस रेसिपी के लिए आ, हमें चाहिए होंगे सबसे पहले उबले हुए अंडे, जो कि मैंने एक पैन में छः अंडे ले लिए हैं और इसको मैं नमक डाल के उबाल लूँगी। ये फटने नहीं चाहिए, ध्यान से उबालिएगा। ये देखिए उबल गए हैं अंडे, मैंने इनको छील लिया है और अब मैं इसको काट लूँगी। आप एक में से चार करते हुए इनको काटेंगे। आप चाहे तो वर्टिकल कर, कट कर लीजिए, आप चाहे तो हॉरिजॉन्टल कट कर लीजिए, तो आपकी मर्ज़ी है, जैसे आपको पसंद हो आप वैसे कट कर लीजिएगा। ये मैंने देखिए सब काट के एक तरफ रख लिए हैं, इस तरह से मैंने काटे हैं। ये देखिए इस तरह से काट के मैंने रख साइड रख दिए हैं और अब हम दूसरी तरफ करेंगे इसकी तैयारी। हमें एक बैटर बनाना है। ये मैं एक बोल में दो चम्मच ले रही हूँ कॉर्नफ्लावर, कॉर्नस्टार्च जिसको बोलते हैं, और दो चम्मच ही मैंने लिया है मैदा। तो दोनों को इक्वल इक्वल क्वांटिटी आपको लेनी है। अगर आपके अंडे ज़्यादा हैं तो आप तीन कर दीजिएगा चम्मच दोनों चीज़ों की। तो अभी मैंने दो ही लिए हैं। और ये मैंने इसमें चॉप जो हमारी हरी मिर्चें होती हैं बहुत बारीक बारीक काट के मैंने इसमें ऐड कर दिया है बैटर में। साथ ही मैंने हरा धनिया भी इसमें चॉप किया हुआ ऐड कर दिया है। और मैं अब इसमें डालूँगी ब्लैक पेपर। तो आपके पास कुटा हो तो कुटा डालिए, पाउडर है तो पाउडर डाल सकते हैं। और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक, नमक भी इसमें जाएगा। आप नमक अपने स्वाद अनुसार कर लीजिएगा। इसकी क्वांटिटी मैंने आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, पानी की हेल्प से इसको रिबन कंसिस्टेंसी का एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे, जैसे हम चिली पनीर वगैरह के लिए रेडी करते हैं। ये देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसको इसमें लपेट के और इसको फ्राई कर देंगे। ओवरलोडेड मत कीजिएगा कढ़ाई, और बस एक बार में चार से पाँच डालते जाइएगा और इनको निकाल दीजिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको बता दूँ ये तलते हुए बहुत ही फूट सकते हैं, तो इसलिए आपको बहुत केयरफुली इनको करना पड़ेगा। तो आप इनको ध्यान रखिएगा। इनको हो सके तो डाल के कढ़ाई में डालने के बाद ऊपर से कवर कर दीजिएगा प्लेट से। अब एक कटोरी में मैं बना रही हूँ एक सॉस, जिसमें मैंने लिए है दो चम्मच सोया सॉस। आपके पास लाइट हो डार्क हो, जैसी आपके पास हो वैसे बना लीजिएगा। तो ये मेरे पास डार्क सोया सॉस है, ये मैंने दो चम्मच ले ली है। एक एक चम्मच मैं ले रही हूँ चिली सॉस जो होती है वो, और एक चम्मच मैंने इसमें विनेगर ऐड किया है। एक चम्मच ये गया विनेगर, और इसको अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच टमाटो केचप।
देखिए अभी हमें ये सॉस तैयार हो गई है। यहाँ मैंने थोड़ी सी सब्जियाँ काट के पहले से ही तैयार कर ली है। ये प्याज है और गाजर है, बंद गोभी है और ये थोड़े से कैप्सिकम है। साथ ही मैंने लहसुन और अदरक भी चॉप करके रख लिए हैं। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। आप चाहे तो अपनी मनपसंद की और भी इसमें सब्जी ऐड कर सकते हैं। एक लोहे की कढ़ाई ले ली है मैंने, इसमें मैंने रिफाइंड तेल डाल दिया है। सबसे पहले हम गार्लिक डालेंगे, इसको थोड़ा सा पिंकिश ब्राउन करेंगे, बर्न नहीं करना है, बस इसको हल्का सा लाइट ब्राउन होते ही हम इसमें ऐड कर देंगे अपने अदरक। ये देखिए ये कितने अच्छे से ब्राउन हो गए। ये मैंने अब अदरक ऐड कर दी है इसमें चॉप की हुई। अब साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज, पत्ता गोभी, गाजर, जितनी भी आपकी सब सब्जियाँ, इनको सबको ना आप हाई फ्लेम पे ही करिएगा। ये हाई फ्लेम पे ही सारा ये सब सौटे करना है हमें। ये मैंने इसमें सॉस भी ऐड कर दी है और इसको ऐड कर दीजिए। नमक आप थोड़ा सा ही डालिएगा क्योंकि सब सॉस में नमक होता ही है, तो ज़्यादा ना हो जाए, आप ध्यान से डालिएगा। अब ये आधा चम्मच मैंने कॉर्न स्टार्च घोल लिया है, जो कॉर्नफ्लावर होता है, उसको थोड़े से पानी में लेके घोल के हम साइड पे रखेंगे। ये जो हम हमने तले हुए थे अंडे, इनको हम क्या करेंगे, ये देखिए अब हमारे ये मसाला रेडी हो गया है, जितना भी हमारा स्टर फ्राई के लिए था। अब हम इसको तेज़ मतलब हाई फ्लेम ही आपको रखनी है, कहीं पे कम नहीं करनी है, और इसको जल्दी जल्दी से स्टर कर देंगे। ये देखिए हमने स्टर फ्राई कर लिया है। अब ये जो कॉर्न स्टार्च वाला, कॉर्नफ्लावर वाला पानी मैंने बना के रखा था, ये भी डाल लेना है और बस झटपट से इसको मिला देना है। और बस अब ये तैयार है। मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारे शेजवान गार्लिक अंडा मसाला। तो आप भी इसको ट्राई कीजिए, ये रेसिपी बहुत अच्छी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.